नवीन दया यूटूब चैनल में आपसे भीका स्वागत है आज लर्निंग एंड टीचिंग का एक्जाम होआ था बियर फर्स्ट एर का MDU ने एक्जाम लिये थे आज 6 जून है और ये थर्ड पेपर है फर्स्ट, सैकेंड पेपर हो चुके है और आज थर्ड पेपर था लर्निंग एंड टीचिंग का जिसमें मैक्सिमम मार्क्स थे 80 और आपके जो पास टाइम था वो था सिर्फ 3 हावर्स का टाइम ठीक है पेपर लेंथी होता है काफी बड़े क्वेश्चन होते हैं और आपके पास सिर्फ 3 घंटे होते हैं लिखने के लिए कभी-कभी यह होता है कि हम फर्स्ट क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम दे देते हैं और हमारे पास टाइम कम बचता है लास्ट के जब हम क्वेश्चन करते हैं लेकिन आपको ऐसे पर टाइम ड़ना है कि आप हर क्वेश्चन को एक्वल टाइम दे जिसे आपका पेपर कंपलीट हो जाए ठीक है एक ही questions पर आपको ज़्यादा time देने की जूर्थ नहीं है ठीक है because equal marks के questions हैं और आपको equal marks ही मिलेंगे ठीक है यह नहीं कि आप एक questions में एक गंटा लगा रहे हो उसमें आपको ज़्यादा marks मिल जाएंगे इकवल है 16 marks में से ही मिलेंगे आपको 18 या 19 नहीं मिल जाएंगे उसमें ठीक है तो प्लीज time का तुर्ण से ध्यान रखेगा नहीं तो आपका paper जब वो paper रह जाएगा ठीक है next request और मैं आपसे करना चाहते हूं जो अभी next teaching के exam होगे आपके आज तक जो तीन paper हुएं वो common थे ठीक है लेकिन अभी जो exam होंगे आठ तारीक को आपके वो teaching के होंगे ठीक है तो मैं चाहती हूं कि आप मुझे mail कर दे अपने teaching के subject जिस जिसके भी teaching subject के exam होने है ठीक है social science का है या फिजिकल science है commerce है जिसके भी जो teaching subject है वो मुझे प्लीज अपना paper mail कर दे जगा mail id आपको description में मिल जाएगी वहां से आप मुझे mail कर सकते हो ठीक है तो paper देखते है learning and teaching का third paper फर्स्ट जो paper है आपका फर्स्ट जो question है वही यह question आपका compulsory था यहां आपको four parts में questions मिल जाएगा इसमें से आपको छोड़के कुछ नहीं आना था चारो question आपको attempt करने थे four four marks की question थे फर्स्ट है characteristics of good teaching अच्छे सिक्षन की विशेशता है क्या थी यह four marks में पूछा था उसके बाद concept of brainstorming मस्तिस्क विक्षोब की अवधारना यह questions important है brainstorming का यह 16 marks में भी पूछा जाता है और यह आपका four marks में भी पूछा जाता है अब देखते हैं आपके exam में कितने marks का equation डालते हैं next आपका meaning of learning curve सीखने के वक्र की का अर्थ आपको बताना था ठीक है उसके बाद merits of objective type test वस्तु निश्ट प्रशन पत्रों के गुण बताने थे आपको four marks में ठीक है next आपकी first unit यहां आपको दो question मिलेंगे per unit और आपको सिर्फ 16 marks का equation यह attempt करना होता है question number second है what are the different stage of teaching discuss the various operations involved during interactive stage of teaching section के विविन चर्ण क्या है section की अंतक्रियात्मक अवस्ता में सनित विविन किरियाओं की विवेचना कीजिए यह जो first unit का question देख रहे है stage of teaching यह important है यहां से mostly 2-3 questions ही बनते है first stage पूछ ले level पूछ ले आपसे तो यहां से यह question important है दोनों में से एक question आपको आपके exam में जरूर मिल जाएगा अगर आप हम बात करें पिछले papers की तो पिछले papers भी आप उठाके देख लीजिए यही questions आपको गुमा फिरा के repeat यहीं मिलेंगे क्योंकि questions नहीं बनते यहां से जो most important question है वो यहीं स्टेज या फिर level ठीक है सेकेंड जो है option में यहां पर आपसे लेवल पूछला दोनों questions साथ साथ डाल दिये हैं Explain the various level of teaching How reflective level of teaching is different from memory level of teaching डिसकेंगे teaching के जो level है वो पूछ रखें आपसे और उसमें से सर्फ एक level पूछ रखा है reflective level ठीक है तीन level है इसके लेकिन आपसे सर्फ एक level ही पूछ रखा है वो सकता है next paper में दूसरा level पूछ ले तो आपको level तीनों याद होने चाहिए completely उसके बार में पता होना चाहिए या फिर आपसे तीनों level का ही वो explain कर वाले exam में ठीक है उसके बाद second unit देखे second unit में two parts में है second unit एक तो models है और एक strategy of teaching है तो यहां से आपके questions बनते हैं models से भी questions बनते हैं और आपके strategy of teaching से भी questions बनते हैं तो दोनों में से एक एक questions आपको देखने को मिलेगा question number fourth है what do you mean by mastery learning sorry ये learning का दिया हुआ है what do you mean by mastery learning discuss about the basis principles and importance of mastery learning morals for teacher mastery अधीगम से आप क्या समझते हैं इसका क्या अभी प्राय है mastery अधीगम से संबंदित मूलबूत सिधानतों अत्वा mastery अधीगम के model की अध्यापक के लिए क्या महत्व है इसकी आपको विवेचना करनी थी ठीक है आपकी जो बुक है वो two parts में डिवाइड है लर्निंग की है दो यूनिट और दो यूनिट आपकी टीचिंग की ठीक है पहली दो यूनिट आपकी टीचिंग की ठीक है पहली दो यूनिट आपकी टीचिंग की है तो दो नो यूनिट में से दो यूनिट आपकी टीचिंग की बनती है उन में से आपको दो नो यूनिट म वहाँ से भी आपको question निल जाएंगे ठीक है अलग अलग parts में उसके बाद discuss the method of team teaching in detail and rate it's useful sorry usefulness in teaching at higher secondary stage टोली सिक्षण विदी की चर्चा कीजिए उच तर माध्यमिक स्थर पर अध्यापन में इसकी क्या उप्योगिता है इसके बारे में आपको बताना था टी टीम टीचिंग के बारे में आपको बताना था जब एक क्लास को दो या 3 टीचर इकठा मिलकर पढ़ाते हैं इसको team teaching कहते इसके बारे में आपको बताना था और जो उच तर माध्यमिक स्थर पर इसका किस तरह से यूज किया जाता है या फिर किस तरह से बच्चों को बिठा कर एक ठाप पढ़ाया जाता है और क्या कि इसकी क्रेक्टर स्ट्रीक्स वगएरा होते हैं वह आपको बताने हैं ठीक है नेक्स्ट आपकी थर्ड यूनिट देखें जब मैंने आपको स्लेबस कर आया था तब मैंने आपको बताया था कि फ्लेंडर की थ्योरी इंपोर्टंट है लेकिन अभी तक पूछ ही नहीं गई है तो M.D.O. में पूछ ले गई है फ्लेंडर की थियॉरी तो आप भी अपना थोड़ा सा पर करके जाना हो सकते आपके एकजाम में पूछ ले अधर्वाइस तो चांसेस कम हैं क्योंकि M.D.O. में पूछ ली गई है हो सकता आपके एक्जाम में ना पूछे लेकिन एक बार नजर जरूर मार के जाएगा फ्लैंडर की थियोरी पे तुमस्ट तो फ्लैंडर की अंत्र किरिया विस्लेशन परनाले के गुणों एवं दोशों पर प्रकाश ड़े बार दी थी इसके गुण और दोश आपको बताने थे यहांपे ठीक है पहले तो आप बताओगी फ्लैंडर ने क्या थियोरी दी है क्या इसका मेंनिंग है किस तरह से इसका पैटरन है और फिर आप इसके गुण और दोश बताऊगे ओके उसके बाद है कोशन नंबर सेवन बट इस दा मेनिंग ओफ इन्फोर्मेशन एंड कमिनिकेशन टेक्नोलोजी डिसक्राइब दा यूटिलिटी एंड लिमिटेशन ओफ आइसीटी सूचना एवं संप्र इक्षन तकनीकी का सिक्ष्या के एक्षत्र में उपयोगिता तथा सीमाओं का वर्नन कीजिए क्या इसका यूज है आईसीटी का सिक्ष्या में यह और फिर क्या इसके लिमिटेशन है वो आपको बताने थे ओके नेक्स्ट है कोश्चन नंबर एट और यूनिट फॉर एक्स इसकतार पूर्वक्त वेक्ष्या कीजिए आपको फॉर्थ उनिट में इवैलवेशन से क्विश्चन जरूर मिलेंगे और फॉमेटिव सॉमेटिव डायगनोस्टिक यहां से पूछ रखा है उसके बाद है क्विश्चन नंबर नाइंथ यह आपको जो आपको नंबर नाइ इसके तो आपको सिर्फ एक करने दोनों करने है ठीक है ग्रेडिंग सिस्टम पूछ रखा है जो ग्रेडिंग परनाली है उसके बारे में उसके बाद है continuous and comprehensive evaluation निरंतर तथा व्यापक मुल्यांकन के questions important है यह mostly पूछा जाता है fourth unit में last year के question paper के हम बात करें तो repeat हुआ है questions comprehensive and evaluation क ठीक है और फिर यह था भी आपका आज तक learning and teaching का paper जो आज हुए थे ठीक है आप त्यारी कर रहे हैं CRSU से डीक्रेस्ट से जो बच्चे एक्जाम दे रहे हैं अभी साथ कल से आपके एक्जाम स्टार्ट हो जाएंगे CRSU के तो भई आपको इस तरह से तयारी करनी है first बता दू मैं आपको first unit में आपको यहाँ पे level or stage जो है वो करनी है दोनों में से एक मिलेगी आपको second unit में morals और strategy में से question मिलेगा मदब दोनों में से question मिलेगा ठीक है importance है जो questions है models के हम बात करें inquiry जो model है आपका और दूसरा है mastery level ठीक है दोनों important है उसके बाद जो आपकी strategy है team teaching है brainstorming है दोनों काफी important question बनते हैं यहां से तो इस तरह से third unit में भी फ्लेंडर की important ICT यह डाल दिये गए हैं लेकिन एक बार last year के question जरूर देख लीजेगा 16-17 के देख ले ना वहीं से question repeat हो जाएंगे ठीक है तो यह था आपका learning and teaching का question paper जो आज हुए थे हम डिवने लिए थे ठीक है तो guys bye bye take care and best of luck for exam thank you